हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Welcome to my channel. और आज मैं फिर आपसे आ, हमारे यहाँ जो विश्वविद्यालय में कन्वोकेशन होने जा रहा है उसके बारे में कुछ डेवलपमेंट मैं अपने छात्रों को बता दूँ। और रजिस्ट्रेशन का काम चल रहा है। आप सबों से अनुरोध है कि जल्द से जल्द हमारे वेबसाइट पे जा कर के अपना रजिस्ट्रेशन करा लें और रिक्विजिट जो फ़ीस है उसको जमा कर दें। उसके लिए आपको सबसे पहले तो NavaNalandaMahavihara के वेबसाइट पे जाना होगा। आप सबको मालूम है www.nnm.ac.in पे जाएंगे तो जो पहला आपका जो खुलेगा वेबसाइट का, तो वो जो पिक्चर्स है उस पिक्चर्स के नीचे में आ, आपका रजिस्ट्रेशन जो है आ, उसका उस पर क्लिक करना होगा। कन्वोकेशन रजिस्ट्रेशन लिखा हुआ होगा, उस पर आपको क्लिक करना होगा। जब वहाँ आप क्लिक करेंगे तो उस जगह पे आपका डिटेल्स जो है फॉर्म फिलअप करने का होगा और कोई ज़्यादा उसमें मैटर नहीं है। बस अपना नाम है, रजिस्ट्रेशन नंबर है और आप आपको स्ट्रीम सेलेक्ट करना है, बीए का है, एमए का है या पीएचडी का है। और उसके बाद जो है कब आपने पास किया है, आपका नाम क्या है, आपके पिताजी का नाम क्या है, आपकी माताजी का नाम क्या है, आपका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, ये सारा जब फिलअप करेंगे और उसको आप उसके बाद जो है आपको जो लास्ट सेमेस्टर जो आपने जो फाइनल किया है बीए का, एमए का और या पीएचडी का जो नोटिफिकेशन है उसको वहाँ अपलोड करना होगा। अपलोड जैसे ही करेंगे उसके बाद आप उसको फॉर्म को सबमिट कर दीजिए। सबमिट करने के बाद अगर आपका सारा चीज़ करेक्ट है तो उसके बाद आपको फीस ऑनलाइन पेमेंट करना होगा। और ऑनलाइन पेमेंट के लिए जब आएगा तो वहाँ पर दो हज़ार रुपया, मैंने पिछले बार शायद अपने वीडियो में हज़ार रुपया कहा था, एक हज़ार रुपया, लेकिन जो टोटल रजिस्ट्रेशन फ़ीस है वो दो हज़ार रुपये है। और उसमें से जो एक हज़ार रुपया जो मैंने आपसे कहा था वो नॉन रिफंडेबल है, जिसमें आपका डिग्रीज़ या और चीज़ें हैं, खाने पीने की चीज़ें हैं, कई चीज़ें हैं, उसके लिए लगते हैं। और एक हज़ार रुपया जो है वो सिक्योरिटी मनी है, जो कि कन्वोकेशन ड्रेस है उसका वो सारी चीज़ें हैं, उसमें से छोटी मोटी जो चार्जेस लगेंगे उस चार्जेस लगने के बाद बाकी आपका रिफंड हो जाएगा। तो इस तरह से आ, भरना है और हम चाहते हैं कि जितना जल्दी, बहुत सारे लोगों ने भर दिया है, आप जो भी बचे हुए हैं और जो इसमें शामिल होना चाहते हैं उनसे अनुरोध है, हमारे पूर्व छात्र जो हैं उनसे अनुरोध है कि यथाशीघ्र जल्द से जल्द अपना रजिस्ट्रेशन उसमें फिलअप करें और हम सब आपका इंतज़ार कर रहे हैं। जैसा कि जानते हैं कि ये छात्र के जीवन में ये जो कन्वोकेशन होता है ये बड़ा ही महत्वपूर्ण होता है, जो आपने तीन साल चार साल या पीएचडी के लिए कम से कम चार साल आप जो बिताते हैं और आपका जो स्वर्ण क्षण होता है, उसकी जो डिग्रीज होती हैं, उसका जो सर्टिफिकेट होता है, उसको प्राप्त करने के लिए, वैसे तो आप कभी भी आकर के आप प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन एक ओकेजन होता है, एक कन्वोकेशन बड़ा ही भव्य होता है और अपने चांसलर, अपने मुख्य अतिथि के हाथों से आप ग्रहण करते हैं तो एक क्षण बड़ा ही अद्भुत होता है। खुशी की होती है, अपने पुराने साथियों से आप मिलते हैं, पुराने आचार्यों से, टीचर्स से मिलते हैं, तो आप जल्द से जल्द आप अपना रजिस्ट्रेशन करा लें। और जहाँ तक स्पेशल कन्वोकेशन की बात है तो स्पेशल कन्वोकेशन में जैसा कि मैंने बताया था कि चार विद्वानों को मिल रहा है, जिसमें से एक जो है हमारे पूर्व राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद जी, उनको मिल रहा है। और उसके बाद एक प्रोफेसर हैं बौद्ध अध्ययन विभाग दिल्ली विश्वविद्यालय से प्रोफेसर संघसेन सिंह, उनको मिल रहा है। एक प्रोफेसर अंगराज चौधरी जी हैं जो पूर्व में यहीं के आचार्य थे, बाद में बिहार शिक्षा विभाग में चले गए थे। आज वर्तमान में जो विपसना रिसर्च इंस्टीट्यूट इगतपुरी है, वहाँ पे आप अपनी सेवा दे रहे हैं और आप भी सभी पाली और बौद्ध अध्ययन के बड़े विद्वान हैं। और एक वियतनाम के एक रेक्टर हैं, वो भी बौद्ध विद्वान हैं और इन चारों को विद्यावारिधि ऑनरिस कॉजा डिग्री की उपाधि से सम्मानित किया जाएगा। हमारे चांसलर जो माननीय मंत्री महोदय श्री जी किशन रेड्डी साहब हैं, उनके हाथों से उनको सम्मानित किया जाएगा। तो मैं आप सबों से यथाशीघ्र, अभी भी ड्रेस के बारे में जो है मैं अगले वीडियो में बताऊंगा, उसका अभी फाइनल हुआ नहीं है और छोटी मोटी कुछ चीज़ें रह गई हैं, तो मैं चाहूँगा कि आप जल्द से जल्द अपना रजिस्ट्रेशन करवा लें और हम सभी बेताब हैं आपसे मिलने के लिए। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।